हे गाइस, आप सबको नमस्कार और आप सबका स्वागत है At Mix में। आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं pumpkin के बारे में कि अगर आप अपने डॉग ब्रीड को pumpkin देते हो उसके 10 फ़ायदे मैं आज आपको बताने वाला हूँ। एक नहीं, दो नहीं, पूरे 10। तो ज़रूर से जानिए कि क्या-क्या बेनिफिट होंगे आपके डॉग ब्रीड को। साथ-साथ ये भी बताऊंगा कि उसकी सीड्स देनी चाहिए कि नहीं, किस तरह से देना चाहिए, सब कुछ आपको जानने मिलेगा। तो शुरू से लेकर लास्ट तक इस वीडियो के साथ जुड़े रहिए। अभी इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए अगर आप नए हो तो। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं।
तो सबसे पहले इसे देना कैसा है, तो देना आपको कट करके याद रखना है, एक साथ मत दीजिए, 3 से 4 पीसेस आप उसे दे सकते हो।
तो स्मॉल साइज़ का ब्रीड है तो 2-3 काफ़ी है, मीडियम और लार्ज हो तो 2, 4 या 5 तक जा सकते हो, 5 से ज़्यादा मत दीजिए। 5 भी मैं कब बोल रहा हूँ, अगर आप जो क्यूब साइज़ के काट रहे हो और ज़्यादा बड़े ना हो तो।
सीड्स की बात करें तो हाँ, सीड्स आप दे सकते हो, उसमें आपको कोई प्रॉब्लम नहीं है, उसमें कई सारे बेनिफिट्स देखने को मिलेंगे। लेकिन आपको जो याद रखना है वो है ज़्यादा उसे
आपको फीड नहीं करनी है क्योंकि उसके कारण प्रॉब्लम आ सकते हैं। याद रहे, कोई और प्रोडक्ट जिसमें pumpkin हो या फिर कोई और चीज़ है जिसमें pumpkin की ऐड दे रहे हो कि ये बाय कर लो pumpkin है,
तो मत लीजिए, क्योंकि आप अलग से बाय करते हो उसे
में शुगर एडेड होती है, काफ़ी चीज़ें एडेड होती है जो dog के लिए हार्मफुल हो सकती है। तो सिर्फ pumpkin की बात कर रहा हूँ मैं और उसके बेनिफिट बता रहा हूँ। Number 1, pumpkin hydrates. Pumpkin जो बना होता है वो मिनिमम 90% ऑफ वाटर से बना होता है। तो इसका मतलब ये एक फैंटास्टिक वे है आपके पूंछ को या फिर आपके dog को हाइड्रेट रखने के लिए। Number 2, pumpkin strengthens immunity. ये एक सुपर न्यूट्रिशियस होता है, इसलिए ये प्रोवाइड करता है फीडो इम्यून सिस्टम विथ सारे बूस्टर जो न्यूट्रिशन से मिलते हैं वो। ये एक काफ़ी ज़रूरी होता है कोई भी डिजीज़ होता है उससे फाइट करने के लिए। इसमें विटामिन सी होता है जो एक वाइटल रोल प्ले करता है इम्यूनिटी बूस्टिंग में, और ये फाइट भी करता है नेस्टी फ्री रेडिकल से। मीन्स ये इनको फाइट करने की एबिलिटी देता है सारे क्रोनिक डिजीज़ से या फिर बीमारियों से। और ये सब नॉर्मली dog का जो लीवर होता है वो क्रिएट करता है little bit of vitamin C उसके हिसाब से, लेकिन बूस्टर हमेशा बेनिफिशियल होगा और जो बूस्टर का काम करेगा वो है pumpkin. Number 3, pumpkin helps to maintain healthy weight. Pumpkin एक फैंटास्टिकली हेल्दी स्नैक है, वो दो रीज़न से। फर्स्ट, ये काफ़ी फाइबरस होता है, मीन्स ये आपके डॉग ब्रीड को फीलिंग, जो फूलर की फीलिंग है वो ज़्यादा समय तक देता है। और अगर आपके डॉग ब्रीड को स्नैक्स चाहिए बिटवीन मील्स तो ये आप दे सकते हो क्योंकि ये लो इन कैलोरीज होता है और इसमें जो एक क्यूब में लेस देन 50 कैलोरीज होती है। तो ये एक ईजी ट्रिक है आपके डॉग ब्रीड को एक हेल्दी डाइट में डालने के लिए, और इससे आपके डॉग ब्रीड का वेट भी मेंटेन रहेगा और हेल्दी भी रहेगा आपका dog breed. Next, pumpkin promotes urinary health.
एक और रीज़न है जो आप pumpkin की जो सीड्स होती है उन्हें ग्राइंड करके और स्प्रिंकल कर सकते हैं अपने पप के कीबल पे, क्योंकि उसमें ओमेगा फैटी एसिड्स होते हैं और जो ऑयल होता है इसके सीड्स में वो आपके डॉग ब्रीड की जो यूरिनरी ट्रैक्ट होता है उसे क्लीन करने में हेल्प करता है। उसके जो ब्लेडर्स होते हैं उसे लेस सेंसिटिव बनाते हैं और इससे हेल्प मिलती है फीडो को, जिससे आपके डॉग ब्रीड का जो ब्लेडर है उसे होल्ड करने में मोर इफेक्टिवली काम करता है। साथ साथ ये आपके डॉग ब्रीड के लिए एंटी इन्फ्लेमेटरी प्रॉपर्टीज़ भी रखता है। मीनिंग इसके अंदर जो है ऐसी चीज़ें होती है जो डॉग ब्रीड में किडनी स्टोन्स होते हैं उससे प्रिवेंट करने में हेल्प करता है, यानी बचाता है। फ्रेंड्स, ये वीडियो लास्ट तक ज़रूर देखिएगा, काफ़ी और बेनिफिट जानने मिलेंगे, जिससे अगर आपके डॉग ब्रीड को वो प्रॉब्लम हो रही हो तो आप इसे देख के वो सॉल्व कर सकते हो ज़्यादा इफेक्टिवली और जल्दी। Number five, pumpkin support eye health. जैसे कि आपको पता ही होगा कि pumpkin ऑफर करता है काफ़ी सारे amount of vitamin A and beta carotene, और ये इसलिए भी जाना जाते हैं ये vitamins multitude benefit for eye health. ये आई के लिए काफ़ी हेल्दी होता है, elevating eye dryness, preventing ocular, enhancing, फिर नाइट विजन में अच्छा करना, ये सब में आपको हेल्प होगा और डॉग की आईज़ हेल्दी रहेगी और क्लीन और अच्छी रहेगी। Number six, pumpkin supports a healthy heart. Pumpkin contain करता है potassium, vitamin C and fibres, और ये सब ऑल जाने जाते हैं abundance of health benefits for cardiac system. और इसमें जो पोटेशियम होता है वो पर्टिकुलरली शो करता है, यानी जो हाई ब्लड प्रेशर होता है आपके डॉग ब्रीड में उसे रिड्यूस करता है, कोलेस्ट्रॉल को रिड्यूस करता है, और इन सब के रिड्यूस होने के कारण जो हार्ट रिस्क होते हैं वो कम हो जाते हैं। Number seven, pumpkin can reduce the risk of cancer. जैसे pumpkin कंटेन करता है कैरोटीनॉइड्स, जो कि एसेंशियली एंटीऑक्सीडेंट्स है, और ये जो एंटीऑक्सीडेंट है वो हेल्प करता है न्यूट्रलाइज करने में वो फ्री रेडिकल्स को। फ्री रेडिकल्स वो होते हैं जो कैंसर सेल को मल्टीप्लाई करने में हेल्प करते हैं। सो, अगर आप pumpkin देते हो आपके डॉग ब्रीड को तो इसका जो फीडो टूल है वो हेल्प करता है रिड्यूस करने में जो रिस्क है डेवलप हो रहा है जो कैंसर के सेल अंदर, उसको कम करने में। नेक्स्ट वाला काफ़ी इंपॉर्टेंट है और काफ़ी बेनिफिशियल है, तो इसे ज़रूर से जान ले कि क्या होता है। नंबर एट पे आता है pumpkin moisturise skin and coat. जैसे मैंने बताया pumpkin काफ़ी सारे न्यूट्रिएंट्स कंटेन करते हैं, तो उनमें से काफ़ी सारे जो न्यूट्रिएंट्स है वो उसकी स्किन एंड कोट के लिए काफ़ी बेनिफिशियल है। जैसे कि विटामिन ए हुआ, ई हुआ, जिंक हुआ, ओमेगा फैटी एसिड्स हुए। ये आपकी डॉग ब्रीड की जो स्किन की कोट है उसको नरिश करता है, स्किन को पहले तो स्ट्रेंथन करता है, डिक्रीज़ करता है डैंड्रफ जो हो रहा होता है डॉग ब्रीड में, एक हेल्दी स्किन को प्रमोट करता है, हेल्दी कोट रखता है।
एक हेल्दी कोट ही नहीं आपके डॉग ब्रीड को हेल्दियर रखता है, लेकिन ये मैनेज भी करता है जो शेड्स होते हैं उसके कोट के वो भी। तो इसलिए pumpkin डॉग ब्रीड की स्किन के मुकाबले में सब में जीत रहा है। तो pumpkin देने से उसकी स्किन को कितना बेनिफिट होगा आप सोच भी सकते नहीं हो। वीडियो पसंद आ रही थी ज़रूर से देखते रहिए, काफ़ी सारे बेनिफिट्स बता रहा हूँ मैं। आगे आपको हो सकता है कि कोई डॉग ब्रीड को आपको प्रॉब्लम और ये दोनों से सॉल्व हो जाए, तो देखते रहिए वीडियो को। अभी के लिए इस वीडियो को लाइक कर दीजिए। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट की तरफ। नंबर नाइन पे आता है pumpkin is a natural dewormer. Pumpkin की जो सीड्स होती है वो एमिनो एसिड्स कंटेन करती है। ये पैरालाइज कर देता है जो पैरासाइट्स होते हैं डॉग ब्रीड के ऊपर, उनको कैसे करते हैं वो कि उनकी जो ग्रिप होती है उन्हें लूज़ कर देते हैं, जो गट वॉल पे ग्रिप होती है इन पैरासाइट्स की उनको लूज़ कर देता है। साथ साथ ये सिंपली उनको जो पूप होती है वो ईजीली आउट करने में हेल्प करता है। और अगर आप ये यूज़ करते हो, ये नेचुरल डिवॉर्मर यूज़ करता है। पूरी सीड फीड मत कीजिए ज़्यादातर, और ज़्यादा भी फीड नहीं करनी है, नॉर्मली कर सकते हो, ग्राइंड करके आप दे सकते हो। याद रहे अगर आप ये दे रहे हो तो आप सोचोगे कि डिवॉर्मिंग की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, तो वो मत कीजिए, क्योंकि जो टैबलेट्स या फिर मेडिसिन दे रहे हो वो देते रहिए, क्योंकि अगर वो बंद करोगे तो प्रॉब्लम बढ़ सकती है। लेकिन अगर pumpkin दे रहे हो तो ये नेचुरल डिवॉर्मर का काम तो करेगा ही, बेनिफिट देगा आपके डॉग ब्रीड को। Number ten, pumpkin aids regular digestion. क्या आप अभी वेट के पास गए हो क्योंकि आपके डॉग ब्रीड का जो है बैड स्टमक हो रहा है, यानी स्टमक प्रॉब्लम हो रहे हो, लेकिन आप ये नहीं जानते होंगे कि pumpkin जो है फैंटास्टिकली हेल्प करता है डाइजेस्टिव सिस्टम में भी। ये फाइबर में हाई होता है, तो वेट भी काफ़ी सारे रिकमेंड करते हैं या सजेस्ट करते हैं pumpkin को as a natural diarrhoea remedy. और जैसे मैंने पहले भी बताया ये फुल ऑफ वाटर है, तो ये ऑल्सो हेल्प करता है जो ऑपोजिट एंड होते हैं डाइजेस्टिव स्पेक्ट्रम के, जो कि कॉन्स्टिपेशन कह सकते हैं हम, तो ये उन सब में भी हेल्प करता है रिलीफ करने में। साथ साथ आपके डॉग ब्रीड को जो खाना खा रहा है वो अच्छे से डाइजेस्ट होगा। तो ये थे टेन benefits pumpkin के। आशा करता हूँ आपको काफ़ी कुछ जानने मिलेगा वीडियो से। ज़रूर से इस वीडियो को लाइक एंड शेयर कीजिए। काफ़ी और फूड्स पे वीडियो आने वाली है, तो ज़रूर से चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए। मिलता हूँ मैं आपको ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। Thank you for watching.